नमस्कार दोस्तों आप सब का स्वागत है क्यूं शादी के बाद दौरत की कमर चौड़ी हो जाती है। इसको पूर्ण रूप से जानने के लिए सेन फ्रांसिसको के शोद करताओं ने 18 सेकंड लेकर 26 साल तक की 162 महिलाओं पर 6 महिने तक शोद किया और उसके बाद जो परिनाम सामनी आया वह काफी चौकाने वाला था। शोद करताओं ने महिलाओं के समूह को दो भागों में बांट दिया जिन में से एक समूह की महिलाओं को केवल एक पुरुष के साथ ही समबंद बनाने को कहा गया जबकि दूसरे समूह की महिलाओं को एक से अधिक साथी के साथ समबंद बनाने दिया गया जिसमें निर्धारित समय के बाद यह पाया गया कि पहले समूह वाली महिलाओं की कमर कम चौड़ी थी जबकि दूसरी समूह वाली महिलाओं की कमर अधिक चौड़ी थी साथ ही शोद करताओं ने इस बात का भी खुलासा किया कि बच्चे को जन्म देने के बाद महिलाओं के कमर थोड़े बड़े हो जाते हैं जिन महिलाओं की कमर चौड़ी होती है उन्हें कई सारे फाइदे होते हैं जैसे बच्चे को जन्देते वक्त उने कम पीड़ा का एहसास होता है और ऐसी महिलाएं बड़े ही सामान या रूप से बिना किसी दुर घटना के बच्चे को जन्दे देती है शोद करता हूँ नहीं यह भी बताया कि जिन महिलाओं की कमर का नापिक तीस इंच होता है उन महिलाओं को बच्चे को जन्देते वक्त थोड़ी अधिक पीड़ा होती है वहीं जिन महिलाओं की कमर का नापिक तीस इंच से उपर होता है उन्हें बच्चे को जन्देते